Welcome to GNM nursing complete study. आज हम पढ़ेंगे bed एंड bed making. हमारा जो प्रोसीजर है ये bed और bed making का, तो हम इसको पढ़ेंगे कि bed होता क्या है और bed making क्या होती है, कैसे पेशेंट को जो है हम bed रेस्ट कराते हैं, कैसे हम पेशेंट के जो bed है कैसे इसको प्रिपेयर करते हैं, क्या क्या प्रोसीजर्स होते हैं, क्या क्या इसके इंस्ट्रक्शन है और क्या क्या इसका पर्पज़ है, तो ये सब चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। Bed एंड bed making पहले हम पढ़ लेते हैं कि bed होता क्या है। A bed should provide comfort and correct posture of the patient as well as proper height and accessibility for caregivers. Bed जो है वो प्रोवाइड किया जाता है एक आरामदायक और एक करेक्ट सही पोजीशन में पेशेंट को सही पोजीशन और आराम देने के लिए, एज वेल एक प्रॉपर हाइट होनी चाहिए, उसकी एक्सेसिबिलिटी होनी चाहिए टू फॉर केयर उसको गिवन देनी चाहिए, मतलब उसको केयर जो है वो देनी चाहिए ताकि वो पेशेंट जो है वो कंफर्टेबल प्रोवाइड करे और करेक्ट पोस्चर में वो पेशेंट जो है वो लेटा रहे। The ideal bed is durable, light weight, easy to move and easy to clean. जो अच्छा एक सही bed होता है वो ड्यूरेबल होता है ताकि लंबे समय तक चलता है, लाइट हल्का वेट होता है, इजी हर एक तरह तरफ को वो मूव हो जाता है और इजी टू क्लीन और अच्छे से वो साफ़ इजीली साफ़ हो जाता है। The most commonly used bed in health care facilities adjust to a different position. जो मोस्ट कॉमनली यूज्ड bed होते हैं वो हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ में दिए जाते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं डिफरेंट पोजीशन में। This bed is equipped with an electric mechanism that lower the entire bed so the patient can get in and out easily and raises for bed for easy care giving. मतलब इसमें यह कि जो, जो bed है वो इक्विप्ड करा जाता है विद इन एक इलेक्ट्रिक मैकेनिज्म है जो कि lower that the entire bed, उसके जो bed में है so that the patient can get, patient जो है वो उसके अंदर आ सकता है, बाहर जाता है ईजिली जो है वो easily and raises the bed for easy care giving. और जो ईजली bed पे जो इजी केयर हम देते हैं वो भी ईजिली दी जाती है और पेशेंट जो है वो बाहर आ जाता है, अंदर आ जाता है ईजिली bed के। अब हम देख लेते हैं bed making, सॉरी bed की डेफिनेशन देख लेते हैं। A hospital is the piece of equipment most frequently used by the hospital patient. इसमें यह है कि हॉस्पिटल जो है, अ हॉस्पिटल, एक hospital is a piece of equipment, एक इक्विपमेंट का पीस है जो कि मोस्टली फ्रिक्वेंटली यूज्ड होता है हॉस्पिटल में पेशेंट का।
हॉस्पिटल bed होता, hospital beds is the piece of equipment most frequently used by the hospital patient के लिए यूज होता है। Hospital beds are also found in long term care facilities as well as patients home. Hospital bed जो होते हैं वो पाए जाते हैं लॉन्ग टर्म केयर फैसिलिटीज़ के द्वारा और, और पाए जाते हैं पेशेंट होम। हम देख लेते हैं bed making. Bed making is one of the most important nursing technique to prepare various types of bed for patient to ensure comfort and useful position for a particular condition. Bed making जो है एक मोस्ट इम्पोर्टेंट nursing टेक्निक है जो कि प्रिपेयर करी जाती है various different types of bed से फॉर पेशेंट के लिए टू इंश्योर जो कि उनको कंफर्ट प्रोवाइड हो और यूजफुल पोजीशन उनको एक पर्टिकुलर कंडीशन में मिले। It should be adaptable to various position as per the patient need because they spend varying amount of time in bed. जो एडेप्टेबल टू वेरियस पोजीशन में जो पेशेंट होते हैं उनको ज़रूरत होती है क्योंकि दे स्पेंड वेरियस, वो जो ज़्यादा लंबा टाइम है वो bed पर बिताते हैं, अपना जो वेरिंग अमाउंट ऑफ टाइम है वो bed पर बिताते हैं ताकि वो बीमार होते हैं तो वो bed पर लेटे रहेंगे तो वो ज़्यादा से ज़्यादा जो उनका टाइम है वो उस पर देता है। तो इसलिए जो bed है वो हमारा कंफर्टेबल होना चाहिए और ईजिली पोजीशन में वो यूज़फुल होना चाहिए ताकि जो पेशेंट है वो अच्छे से आराम से कंफर्टेबल लेटा रहे। ये कुछ हमारे हैं, जैसे ये हमारा bed है और bed पे हम बेडशीट लगा रहे हैं तो इसको हम इस, इस एंगल में, इस एंगल में ऐसे करके फोल्ड करेंगे। फोल्ड करके जो ये साइड का नीचे का वो है इसको यहाँ पे टक करके और ऊपर का जो bed, बेडशीट है उसको प्रॉपर फोल्डेड कर कर और इसके नीचे को फोल्ड कर देंगे bed के मैट्रेस में। Principle of bed making, make all beds in a nursing until alike uniformity of appearance. जो ऑल सारे बेड्स होते हैं वो एक nursing यूनिट होती है alike for a uniformity of appearance, मतलब एक यूनिफॉर्मिटी ऑफ अपीयरेंस होता है के लिए। A well made, well made bed is neat, comfortable, free of wrinkles and readily, readily adaptable to the specific need of our patient. ये वेल मेड bed जो है वो नीड हो, साफ़ होते हैं, मतलब अच्छे bed जो हैं तो साफ़ होने चाहिए, कंफर्टेबल और फ्री ऑफ रिंकल्स, उसमें कोई भी सरवट नहीं होनी चाहिए और readily adaptable to the specific need of our patient, मतलब उस पेशेंट को जो ज़रूरत है वो वहाँ पर एडेप्टेबल होना चाहिए।
When making bed use good body mechanism and make each movement purposefully. जो व्हेन जब bed making, जब making ऑफ bed होता है तो यूज़ गुड बॉडी मैकेनिज्म होना चाहिए and make each movement purposefully. हर एक मूवमेंट को एक पर्पसफुली उसको करना चाहिए movement. Provide clean and blankets for each new hospital patient, मतलब क्लीन ब्लैंकेट्स देने चाहिए हर एक न्यू हॉस्पिटल पेशेंट में। जो हॉस्पिटल के अंदर जो पेशेंट है उसको, जो नया पेशेंट उसमें एडमिट हुआ है हॉस्पिटल में, तो उसको साफ़ और सुथरी ब्लैंकेट देने चाहिए। Use cotton blanket for safety and the economic of laundry. Cotton के ब्लैंकेट हमें सेफली प्रोवाइड करने चाहिए ताकि वो इकोनॉमिक लॉन्ड्री भी हो सकती है अच्छे से। When standard cotton bed spread are not available, use a top sheet as a blanket cover. जो कि वह जब स्टैंडर्ड कॉटन bed स्प्रेड हम करते हैं वो नहीं करना चाहिए, अवेलेबल नहीं है होती है, तो use a top sheet as a blanket cover. जो हमारा जो यूज़ अ टॉप शीट जो होती है हम उसको ब्लैंकेट कवर की तरह एज अ यूज़ करते हैं। क्या क्या पर्पस हैं इसके? To provide rest and sleep, rest और स्लीप प्रोवाइड करें। To provide physical and psychological comfort and security to the patient, physical psychological comfort और सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी चाहिए। To give the unit at a neat appearance होना चाहिए। To establish an effective nurse patient relationship, एक इफेक्टिव नर्स और पेशेंट का रिलेशनशिप होना चाहिए। To provide active and passive exercise to the patient, patient को एक्टिव और पैसिव एक्सरसाइज प्रोवाइड करनी चाहिए। To promote fresh and cleanliness, जो फ्रेश एयर होती है और साफ़ सुथरी एयर प्रमोट करनी ताकि वो पेशेंट को अच्छे से प्रमोट करे, उसकी जो हेल्थ है उसको प्रमोट करे। To develop skill in the posture या body alignment to the nurse of the nurse in bed making, जो डेवलप उसकी जो स्किल है, उसकी जो बॉडी है, उसका alignment of the nurse in bed making में उसको जो उसका है वो दिखना चाहिए। To observe, identify and prevent patient complication, patient को कोई भी कॉम्प्लिकेशन है तो उसको ऑब्जर्व करना चाहिए, आइडेंटिफाई करना चाहिए और उसको उस कॉम्प्लिकेशन से प्रिवेंट करना चाहिए। To accommodate the patient's need, patient की नीड को एकोमोडेट करना है। To reduce patient excretion by bed making, जो एक्सक्रीशंस होते हैं bed making उसको रिड्यूस करना चाहिए। To dispose of soiled और डर्टी लिनन प्रॉपरली, जो सॉइल्ड है, डर्टी लिनन है, जो चादर वगैरह है उनको डिस्पोज करना चाहिए properly.
टू प्रिवेंट bed सोर, हमारे जो पीछे घाव हो जाते हैं, bed सोर हो जाते हैं, उनसे प्रिवेंट होना चाहिए। अब हम देख लेते हैं कि कितने टाइप्स के बेड्स होते हैं। Simple bed और unoccupied bed होता है, उसमें आते हैं हमारे क्लोज bed और open bed, occupied bed, anaesthes anaesthetic bed, amputation bed, fracture bed और cardiac bed के बारे में पढ़ लेते हैं। हमारा जो Simple bed और Unoccupied bed होता है वो होता है खाली bed, उस पर कोई भी पेशेंट नहीं लेटा होता है। तो इसमें हम देख लेते हैं closed bed. Closed bed is a smooth, comfortable and clean bed which is prepared for a new patient. Clean bed, जो क्लोज्ड bed होता है वो स्मूथ होता है, कंफर्टेबल होता है और क्लीन bed होता है ताकि जो पेशेंट है उसके लिए प्रिपेयर किया जाता है। Open bed, open bed is one which is made for an ambulatory patient and is made in the same way, but the top cover of an open bed are folded back to make it easier for a patient to get in. Open bed होता है कि जो भी बना हुआ होता है फॉर अ एम्बुलेटरी पेशेंट के लिए, जो एंबुलेंस से आते हैं, which is made in the same way, जो कि uh, मतलब ऐसे ही बना हुआ होता है, बट द टॉप कवर, उसका जो uh, ऊपर का कवर होता है of an open bed are folded folded होता है और बैक बैक हो जाता है to make it easier for a patient to get in, और उसके अंदर जो पेशेंट मतलब आता है तो वो उसके लिए ईजिली हो जाता है। Occupied bed होता है is a bed prepared for a weak patient who is unable to get out of bed. Occupied होता है भरा हुआ bed, वो bed इसलिए होता है कि जो वीक पेशेंट है और जो उठने में अनेबल होते हैं तो उनके लिए occupied bed रखा हुआ होता है। इसके पर्पस हैं to provide comfort and to facilitate the movement of the patient, comfort और पेशेंट को मूवमेंट कराने में प्रोवाइड करते हैं। To conserve patient energy and maintain current health status, patient की जो एनर्जी है उसको कंजर्व करने में और मेंटेन हेल्थ स्टेटस को मेंटेन करने में ईजिली होता है। एनेस्थेटिक bed होता है, it is a bed to prepare for a patient recovery from illness. Anaesthetic bed होता है, यूज्ड होता है पेशेंट के रिकवरी इलनेस, जो उसको बीमारी है या फिर जैसे कोई पेशेंट को इंजेक्शन लगा है, सर्जरी जब होती है पेशेंट की तो उसके लिए वो यूज़ होता है। Amputation bed a regular bed with the bed cradle and sand bag इसको बोलते हैं। उसमें ऊपर की तरफ ऐसे एक राउंड शेप का होता है तो उसको bed क्रेडल और सैंड बैग बोलते हैं। To leave the amputated part is easy for observation, ये ऑब्जर्वेशन के लिए यूज़ होता है amputation. Fracture bed, a bed board under the normal bed and cradle but purpose है to provide a flat unyielding surface to support a fracture part. ये जो है Bed फ्रैक्चर bed होता है हमारा, जो हमारे हड्डी टूट जाती है या फ्रैक्चर हो जाता है तो उस चीज़ के लिए फ्रैक्चर bed यूज़ होता है। ये सीधा होता है to provide a flat, flat होता है, अनयील्डिंग होता है, सरफेस होती है इसकी to sir, pro support a fracture part को सपोर्ट करने के लिए। कार्डियक होता है, it is one prepare for a patient with a heart problem, जिसको हार्ट अटैक आ जाता है या हार्ट की कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए cardiac bed यूज़ होता है। To easy difficulty in breathing, तो जिसको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है तो उसको ईजिली ईजी हो जाता है ताकि वो सांस ले सके, इसलिए cardiac bed, bed का यूज़ होता है। इसके जनरल इंस्ट्रक्शन है, put bed covering in order of use. हमें जो bed का कवरिंग है उसे अच्छे से पुट करके कवरिंग करना चाहिए इन ऑर्डर ऑफ यूज़ में। Wash hand thoroughly after handling patient bed linen, और जब हम उसको bed शीट को या किसी चीज़ को उठाते हैं तो उसके बाद ही एकदम से हाथ धो लेने चाहिए। Linen and equipment soil with secretion and excretion harbour micro organisms that can be transmitted directly indirectly by the hands और यूनिफॉर्म। हमें जो है वो सिक्रीशन और इसके माइक्रो हो जा, हो जाते हैं उसके अंदर लिनन के अंदर, तो हमको उससे प्रिवेंट होना चाहिए ताकि हमारे यूनिफॉर्म पे ना लगे, हैंड्स पे ना लगे, डायरेक्टली ना ट्रांसमिटेड हो जाते हैं। Hold soiled away from uniform, हमें उसको पकड़ के रखना चाहिए ताकि अवे फ्रॉम हमारे यूनिफॉर्म से अलग हो। Linen from one patient is never placed on the another patient bed. एक पेशेंट पे जब अगर चादर बिछी हुई तो दूसरे के पे ना बिछाएँ। Soiled linen is placed directly in a portable linen hamper और a pillow case before it is gather for disposal. जो मतलब अगर उसको डायरेक्टली पोर्टेबल लिनन हैम्पर मतलब यूज़ करा है उसको डिस्पोज करना चाहिए, उसको बिफोर it use के बाद उसको डिस्पोज करना चाहिए, उसको धुलने देना चाहिए जो भी है। When stripping and making a bed, conserve and time energy by stripping and making up one side as completely as possible before working on the other side. जब हम स्ट्रिपिंग करते हैं या मेकिंग अ bed करते हैं तो कंजर्व टाइम हमारा जो एनर्जी है वो strip energy by stripping and making of one side completely, तो दूसरी साइड को उसको पॉसिबल करना चाहिए। To avoid unnecessary trips to the linen supply area, gather all needed linen before starting to strip the bed. हमें जो अननेसेसरी ट्रिप्स हैं या फिर लिनन सप्लाई है उसको हमें अवॉइड करना चाहिए ताकि गैदर ऑल नीडेड जब ज़रूरत पड़े उससे स्टार्टिंग हमको स्ट्रिप्स का bed का यूज़ करना चाहिए। To provide additional room for the patient feet, हमें जो प्रोवाइड करना चाहिए एडिशनल रूम, मतलब पेशेंट को जो है फीट उसको अच्छे से मतलब उसके जो पैर हैं जो एडिशनल रूम होते हैं उसको प्रोवाइड करना चाहिए।
While tucking bedding under the mattress, the palm of hand should face down to protect your nails. जो कि वाइल टकिंग हमें bed बेडिंग जो है जब हम टक करते हैं अंडर मैट्रेस के अंदर तो जो हमारे पाम ऑफ द हैंड्स हैं should face down to protect your nails. हमें अपने जो नेल्स हैं उनको प्रोटेक्ट करने चाहिए ताकि वो वहाँ पे दबे ना, कुछ वो ना हो या लिनन में ना फंसे। तो उस हमारा जो हमें फेस को डाउन करके उसको देखना चाहिए ताकि हम मैट्रेस के अंदर को जो बेडशीट है, जो भी लिनन है, उसको अच्छे से प्रॉपर टक कर दें। हमारे थे कि हमें जनरल इंस्ट्रक्शन क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। सो थैंक यू फिर for watching this video. Please like and subscribe and comment. Thank you so much.